नमस्कार, आपके अपने पुष्पा किचन स्टार में स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक का बटन दबाएं, सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो की फ्री नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती।
चलिए बनाते हैं घी की एकदम नई रेसिपी जो आपने हज़ारों बार खाई होगी। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखिए, एकदम नए तरीके की रेसिपी जो आपने बहुत बार बनाई होंगी, खाई होंगी। सिर्फ दस मिनट में बनकर तैयार होने वाली है रेसिपी। घी को 700 ग्राम घिया है, इनको छील लिए मैंने। छीलने के बाद इनके आगे पीछे के रूट्स कट कर लिए हैं। रूट्स काटने के बाद इन्हें गोल गोल एक एक इंच के टुकड़े को कट कर लेंगे। कट करने के बाद इनके दो भाग कर लेंगे। आपकी चॉइस है, आप इस तरीके से भी बना सकते हैं। मैं इनके दो भाग कर दे रही हूँ, जो आसानी से तलने में आसानी हो जाए। तो जब भी बनाएं इसी तरीके से ज़्यादा बारीक कर लें या मोटे मोटे ही रखें मेरी तरह, कोई दिक्कत नहीं है। ये सारे भूनकर तलकर आराम से ये गल जाएंगी, क्योंकि आजकल बहुत सॉफ्ट घी आ रही है और ताज़ी ताज़ी हरी हरी घी है। तो एक बार इस तरीके से एकदम नई रेसिपी बनाकर देखेंगे तो आप झट से बनाना पसंद करेंगे और फट से खाना पसंद करेंगे। एकदम बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार होने वाली है रेसिपी घी की। इसी तरीके से सारे मैंने गोल काट लिए। गोल काटने के बाद इन्हें बीच से एक कट और लगा दिया है। तो इसी तरीके से सारे काट लिए मैंने। 700 ग्राम घिया था, घिए को मैंने छीला, उसके बाद कट कर लिया। इसी तरीके से सारे कट कर लिए मैंने। और छीलने के बाद धो लें, धोने के बाद ही कट करें तो इससे आसानी हो जाएगी। अब यहाँ एक कुकर चढ़ा दें गैस पे। उसके बाद घी डालें, चार चम्मच घी। घी बस चार चम्मच ही पर्याप्त है, ज़्यादा नहीं डालेंगे। घर के चम्मच से चार चम्मच। और इस तरीके से घी को डाल के इसे तल लेंगे। जितना हो सके उतना फ्राई करें घी को। कंटिन्यू चलाते हुए गैस पे सुनहरा होने तक अच्छे से भुनेंगे, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो इसी तरीके से भूनते हुए कंटिन्यू चलाना है और इसे भूनना है, क्योंकि घी में पानी होता है। ये लीजिए कितनी जल्दी भून कर तैयार हो गया। कम से कम तीन से चार मिनट तक अच्छे से इसे हाई फ्लेम पे कंटिन्यू चलाते हुए भूनें। भूनने के बाद जब सुनहरा हो जाए हल्का हल्का, तब इसे छोड़ दें।
थोड़ा सा और भूनने दें नीचे की साइड, जो रह गया वो भी भुन जाएगा। उसके बाद डालेंगे आधा कप चीनी। चीनी वज़न में देखेंगे तो 125 ग्राम चीनी है, इतना मीठा बहुत है। तो आज घी का हलवा बनने जा रहा है, वो भी कुकर में। तो झट से बनाएं और फट से खाएं, सिर्फ 10 मिनट में बनकर तैयार। और चीनी डालने के बाद इसे कंटिन्यू चला लें एक दो बार अच्छे से, एक दो मिनट। और आधा कप दूध डालें, ज़्यादा नहीं, दूध फट जाएगा, छेना बन जाएगा, इसीलिए आधा कप ही दूध डाल रही हूँ मैं। बाकी दूध को बाद में यूज़ करेंगे हम। और इसे अच्छे से मिला लें। मिलाने के बाद चीनी और घिया अच्छे से मिल जानी चाहिए। उसके बाद दूध डालें। दूध डालने के बाद इसे अच्छे से एक दो मिनट के लिए चलाएं। उसके बाद ढक्कन बंद करके दो से तीन सीटी आने तक इसे दो से तीन सीटी आने के बाद इसे बंद करेंगे ढक्कन को, गैस को बंद कर देंगे। उसके बाद यहाँ इंस्टेंट मावा तैयार करेंगे। एक कप दूध लेंगे, आप चाहें तो दो कप भी दूध ले सकती हैं। आधा कप मिल्क पाउडर पर्याप्त है, इतना ज़्यादा नहीं डालेंगे। आधा कप मिल्क पाउडर और एक कप दूध, दोनों को अच्छे से कंटिन्यू चलाते हुए गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और इसे कंटिन्यू चलाते हुए मावा बना लेंगे। लीजिए, इंस्टेंट मावा बनकर पाँच मिनट में बनकर तैयार हो गया ये मावा। आप इसका ढक्कन खोल के देख लेंगे। जब ये गैस अपने आप निकल जाए तब ढक्कन खोलें। ये देखिए कितना बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। और जो दूध था डाला था हमने उसका छेना बन गया है, तो कोई दिक्कत नहीं, खाने में बहुत स्वाद लगेगा। और इसे हाथों से ही, चमचे से ही फोड़ रही हूँ मैं। आप आप चाहें तो मैसर की मदद से भी फोड़ सकती हैं। मैंने मैसर से नहीं, चमचे से ही फोड़ ली है। और देखिए कितना बढ़िया भुनने के बाद कलर आया है, कितना बढ़िया भुनकर तैयार हुआ है। कोई कह सकता है घी का हलवा इंस्टेंट बनकर तैयार फटाफट से। अब ये जो मावा बनाया था हमने इंस्टेंट, वो डाल देंगे। बाकी जो बचा है उसे बाद में खुरच के डाल देंगे। अभी फ़िलहाल इतना ही डालेंगे, वेस्ट कोई चीज़ नहीं करेंगे। इस तरीके से चलाते हुए कंटिन्यू चला लेंगे, जो मावा अच्छे से घी में मिक्स हो जाए।
बहुत ही आसान तरीके से ये हलवा बनकर तैयार सिर्फ दस मिनट में। घी को भुनने में सिर्फ पाँच मिनट लगे और दो सीटी आने तक बंद कर दिए मैंने। आप चाहें तो तीन सीटी भी लगा सकते हैं, दो से तीन सीटी में बंद कर दें। अब यहाँ काजू, बादाम, किशमिश जो भी चीज़ें डालना हो ड्राई फ्रूट्स वो डाल दें। मैं खरबूजे के बीज भी डाल रही हूँ। काजू, किशमिश सभी चीज़ों को अच्छे से डाल के अच्छे से चला लेंगे। एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे चलाते हुए इसका बिल्कुल पानी सुखाना है, तभी ये खोए का टेस्ट आएगा और घी का हलवे का टेस्ट आएगा, नहीं तो इसका फ्लेवर अलग लगेगा। अच्छे से भुनाई करनी है, जितना हो सके घी रिलीज़ होने तक अच्छे से भुनाई करेंगे, जब तक ये घी ऑयल ना छोड़ दे। जो हमने घी डाला था, चार चम्मच घी में ही देखेंगे कितना सारा घी छोड़ के तैयार हो गया है। देखिए कितना बढ़िया भुनकर तैयार हुआ है। इसी तरीके से घी का हलवा बनाएंगे इंस्टेंट फटाफट। आप गर्मा गर्म सर्व करेंगे, गर्मा गर्म सर्व करें, मेहमानों को खुश करें, खुद भी खाएं और बच्चों को भी खिलाएं। हेल्दी और टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार हुआ। ऊपर से डालें काजू, ऊपर से डाल दें जो मावा खुरच के रखा था वो डाल दें। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। बेल आइकन दबाएं जिससे मेरी वीडियो की फ्री नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी घी के हलवे की, हमें ज़रूर कमेंट करें, कमेंट करना ना भूलें। घी के एकदम इंस्टेंट हलवा तैयार है, पाँच मिनट में बनकर तैयार। ऊपर से डालें मावा, जो भी चीज़ें अच्छी लगे आपको वो डालें, ना लगे स्किप करें और गर्मा गर्म सर्व करें। मेहमानों को खुश करें, खुद भी खाएं और बच्चों को भी खिलाएं। इस गर्मी में अगर गर्म हलवा नहीं खाया घी का तो क्या खाया। अगले वीडियो में मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, take care and bye bye.